इस लॉकडाउन में आप घर पे बैठे और सोच रहे हो कि यार कुछ काम की चीज़ सीखनी चाहिए, तो लो लेके आया हूं आपके लिए मैं काम की चीज़। जी हाँ दोस्तों, ये चीज़ बड़ी मस्त है और इसे देख के आप वो गाना ज़रूर याद करोगे।
चीज बड़ी है मस्त मस्त।
अब मैं इतना इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ये है google sheet के कुछ पांच अमेजिंग फॉर्मूलाज जो आपको ज़रूर सीखने चाहिए। तो चलिए मैं आपको डायरेक्टली ट्रेलर दिखाता हूं। तो यहाँ पे देखिए, इस google sheet के अंदर मेरे पास तीन शीट है। शीट वन में कुछ रिकॉर्ड्स है, मैंने एग्जाम्पल के तौर पे दस ही रिकॉर्ड लिए। शीट टू में कुछ रिकॉर्ड्स है, शीट थ्री में कुछ रिकॉर्ड्स है और मैं चाहता हूं कि इनका कंबाइन ऑल शीट में रिकॉर्ड आ जाए, जो कि यहाँ पे आ चुका है। लेकिन ये डायनेमिक भी हो। अगर मैं शीट वन में यहाँ पे कुछ भी रिकॉर्ड ऐड करूँ तो वो रिकॉर्ड यहाँ पे, जैसे मैंने ये ऐड किया है, तो वो कंबाइन ऑल शीट में यहाँ पे ऐड हो जाए, जो कि ऑलरेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं, राइट। तो पहला फॉर्मूला हम ये सीखेंगे google sheet का कि हम सभी शीट को एक साथ कंबाइन कैसे कर सकते हैं और डायनेमिक अपडेट कैसे रख सकते हैं। अब दूसरा फॉर्मूला देखिए, इसमें क्या करेंगे, हमारे पास अलग-अलग वर्कबुक है, मतलब जनवरी नाम का एक वर्कबुक है, ये देखिए जैन वर्कबुक, उसमें कुछ रिकॉर्ड्स है। फिर फेब नाम का वर्कबुक है, उसमें कुछ रिकॉर्ड्स है, फेब नाम का वर्कबुक आपको दिख रहा है, और मार्च वर्कबुक, ऐसे तीन अलग-अलग वर्कबुक है गूगल शीट्स के, और मैं चाहता हूं कि उनको कंबाइन करके एक वर्कबुक में मैं उसका रिकॉर्ड लाऊं। अगर आपके पास कोई वेबसाइट है और जिसके ऊपर कोई टेबल है, जैसे कि ये विकीपीडिया का एक वेबसाइट मैंने विजिट किया है जिसमें पॉपुलेशन ऑफ इंडिया का टेबल है और मैं ये टेबल google sheet में इंपोर्ट करना चाहता हूँ, उसका भी फॉर्मूला हम आज सीखने वाले हैं। साथ ही में मैं आपको बताऊं कि अगर आपके डेटा के अंदर ये शीट में दिखाई दे रहा है कोई ब्लैंक रिकॉर्ड से, तो वो ब्लैंक रिकॉर्ड हटाने के तरीके कौन-कौन से हैं वो हम सीखने वाले हैं। और हम सीखने वाले हैं डुप्लीकेट, पूरा रिकॉर्ड अगर डुप्लीकेट है तो उसे हटाने के लिए कौन सा फॉर्मूला google sheet में हम यूज कर सकते हैं। तो आने वाले किसी भी डेटा से रिलेटेड इंटरव्यू में आप रिजेक्ट नहीं होना चाहते तो ये वीडियो आपको पूरा देखना है।
मित्रांनो, हा आहे आणि हा एक्सेलमध्ये फेल झालाय, कारण याला एक्सेलमध्ये पायवट
सीधी बात, नो बकवास। चलिए Learn More चैनल में मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूं। ये वीडियो शुरू करते हैं खास। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताऊं कि आप नए मेहमान हो हमारे चैनल पे तो चाय पी के जाइएगा। <laughs> नहीं, चाय नहीं पीना है, मजाक कर रहा हूँ। नीचे जो सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है उस पर क्लिक कीजिए, बेल आइकॉन पे क्लिक कीजिए ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिले और आप कंप्यूटर में स्मार्ट बने, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। और इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है ice cream apps software development company ने। उनका पीडीएफ कैंडी नाम का एक ऑनलाइन पीडीएफ कन्वर्टर टूल है जिसके अंदर पीडीएफ के साथ ढेर सारी चीजें हम कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने वो पीडीएफ कैंडी वेबसाइट विजिट की है, इसकी लिंक वैसे मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है आपको। और अगर आप इस वेबसाइट पे विजिट करते हो और आपका पीडीएफ से रिलेटेड कुछ भी काम है, जैसे आपके पीडीएफ की साइज आपको कम करनी है, पीडीएफ को कॉम्प्रेस करना है, तो आप यहाँ से कर सकते हैं।
पीडीएफ को मर्ज करना है आप यहाँ से कर सकते हैं। ढेर सारे पीडीएफ्स आपके पास पड़े हैं और उसको मर्ज करके एक फाइल में कन्वर्ट करना है तो आप कर सकते हैं, या पीडीएफ टू वर्ड आप कर सकते हैं, वर्ड टू पीडीएफ भी कर सकते हैं, एक्सेल टू पीडीएफ कर सकते हैं, जेपीजी टू पीडीएफ कर सकते हैं और ढेर सारी चीजें यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है और ये सारी चीजें आपको यहाँ पे फ्री में मिलने वाली है। तो जरूर एक बार इस वेबसाइट को विजिट कीजिए जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। तो मैं आपको एक डेमो दिखाना चाहूंगा कि वेबसाइट कितना फास्ट काम करती है। पीडीएफ टू वर्ड पे आप क्लिक करते हो, सपोज ये मेरे पास एक पीडीएफ पड़ा है, मैं उसे वर्ड में कन्वर्ट करना चाहता हूँ। मैं यहाँ पे ऐड टू फाइल पे क्लिक करूंगा, उसके बाद मेरे पास जो डेमो फाइल पड़ा है यहाँ पे पीडीएफ का, तो मैं इसे ओपन करता हूँ। जैसे मैं ओपन करता हूँ यहाँ पे ये पीडीएफ लोड हो गई है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कन्वर्टिंग पीडीएफ टू वर्ड हो गया कन्वर्ट, और यहाँ से आप इस फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड फाइल पे क्लिक कीजिए, आपकी फाइल यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगी जैसे कि आपको दिख रहा है, और ये यहाँ पे आपको पीडीएफ वर्ड फाइल में मिल रहा है। डाउनलोड पीडीएफ एडिटर पे क्लिक करके आप इनका सॉफ्टवेयर भी डाउनलोड कर सकते हैं जो कि आपको बहुत यूजफुल रहेगा। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने टॉपिक की ओर। तो जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपको दिखाया कि पांच फॉर्मूला हम अलग अलग सीखने वाले, तो सबसे पहले हम सीखते हैं combine data of all sheets. तो google sheet के अंदर अगर आप बेसिक बातें नहीं जानते कि google sheet स्टार्ट कैसे करना है, google sheet के अंदर फॉर्मूला टाइप कैसे होता है, google sheet होता क्या है आखिरकार, तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया दोस्तों, उसकी लिंक आपके लिए डिस्क्रिप्शन में मैं दे रहा हूं। आप google sheet से रिलेटेड बेसिक फॉर्मूलाज या google sheet को कंप्लीट डिटेल में जानना चाहते हो तो वो लगभग एक घंटा डेढ़ घंटे का वीडियो है, वो आपको देखना चाहिए, जरूर देखिएगा, डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक है। लेकिन फिलहाल हम आज के इस वीडियो में देखने वाले सबसे पहला formula combine data all sheet. मेरे पास शीट वन है, शीट टू है, शीट थ्री है, राइट। कंबाइन करना है मुझे। फॉर्मूला जरा ध्यान से देखिए, मैं slowly and step by step explain करूंगा। इतने आसानी से एक्सप्लेन करूंगा तो आपको समझ में नहीं आएगा कि आपने एक बड़ा फॉर्मूला सीख लिया है। जी हाँ बिल्कुल। तो चलिए सबसे पहले करना क्या है, कंबाइन ऑल शीट नाम की एक शीट है मेरे पास, तीन शीट में तीन रिकॉर्ड है। डोंट वरी, ये सारी शीट्स आपको प्रैक्टिस के लिए डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, प्रैक्टिस तुरंत कीजिएगा। कंबाइन ऑल शीट जो है इसमें मैं क्या करूंगा, शीट थ्री से हेडर पहले कॉपी कर लूंगा, मतलब सभी के हेडर सेम ही है मेरे पास, तो मैं यहाँ पे हेडर को कॉपी पेस्ट कर लूंगा। Control C control V, control C control V जो शॉर्टकट कीज है वही यहाँ पे चलेगी। अब मैं आगे क्या करूंगा, यहाँ पे मेरा हेडर पेस्ट होने के बाद मैं फॉर्मूला यहाँ पे दूंगा, इज इक्वल टू फॉर्मूला क्या देना है जरा ध्यान से देखिए। मैं यहाँ पे करली ब्रेसेस दे रहा हूँ। ये करली ब्रेसेस जो होता है इसे एरे ब्रैकेट्स बोला जाता है। इसे करली ब्रेसेस जो है वो एरे के तौर पे यूज़ किया जाता है google sheet में या फिर एक्सेल में भी आपने देखा होगा। नॉर्मल या सिंपल ब्रैकेट नहीं देना है आपको, करली ब्रेसेस देना है। सो ये देने के बाद आपको क्या करना है, शीट वन में चले जाना है। अब शीट वन में जाने के बाद कर्सर भी आपका वहाँ पे आएगा, तो वहाँ से आपको सेलेक्ट नहीं करना है, आपको बॉटम टू टॉप सेलेक्ट करना है। यहाँ पे देखिए बॉटम टू टॉप, ऐसे करने से क्या होगा कि आपका सिलेक्शन तो प्रॉपर आएगा, लेकिन आपको हेडिंग रोज सेलेक्ट नहीं करना है।
आपको क्या सिलेक्शन होना चाहिए, देखिए वहाँ पे क्या है, बॉटम टू टॉप मैंने सिलेक्ट किया, सिलेक्शन में देखिए क्या आ रहा है, शीट वन का A two to E thirteen data आ रहा है, राइट। इसके बाद आपको यहाँ पे सेमी कॉलन लगा देना है। मैंने सेमी कॉलन लगा दिया, आप फॉर्मूला बार में भी देख सकते हैं, आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, साइमल्टेनियसली दोनों जगह दिख रहा है। मैंने सेमी कॉलन लगाया यहाँ पे, फिर मैं शीट टू में जाऊँगा सेमी कॉलन के बाद, इसमें भी सेम बॉटम टू टॉप ऐसे सिलेक्ट करूँगा। बॉटम टू टॉप इसलिए क्योंकि ऊपर यहाँ पे सिलेक्शन की सेल नहीं मिलती है हमें, इसमें ही फॉर्मूला हम लिखे जा रहे हैं, इसके लिए हमें बॉटम टू टॉप सिलेक्ट करना है। दरअसल हमारा सिलेक्शन ए टू से होना चाहिए जो कि हो गया वहाँ पे, और फिर हम सेमी कॉलन देंगे, कॉमा नहीं देंगे, सेमी कॉलन देंगे, ये याद रखिएगा। और शीट थ्री में जाइएगा, फिर आप यहाँ से लेकर यहाँ तक इसे सिलेक्ट कीजिएगा, हेडर नहीं करना है सिलेक्ट, याद रखिए हेडर हमने ऑलरेडी लिया है तो हेडर का मतलब ही नहीं है, तो यहाँ पे हमने वो भी ले लिया। आपको यहाँ पे दिख रहा है शीट वन, टू और three, A two to A eleven तीनों में भी डेटा है। मैंने दस ही रो एग्जाम्पल के लिए लिए। अगर अलग अलग डेटा भी, मतलब एक में ग्यारह है, एक में पंद्रह रो है, एक में हज़ार रो है, तो भी चलेगा, कोई इशू नहीं है। अब आपका डेटा यहाँ पे आ चुका है, मतलब यहाँ पे इस तरह से फॉर्मूला आ चुका है, हमने दे दिया। करली ब्रेसेस को हम क्लोज करेंगे और एंटर करेंगे। जैसे मैं एंटर करूँगा हम आएंगे कंबाइन ऑल शीट्स में और हमारा डेटा हो चुका है कंबाइन। कितना ईजी, देखिए यहाँ पे पूरा का पूरा रिकॉर्ड आ चुका है। आप देख सकते हैं पहले ट्वेल्व जनवरी है, फिर यहाँ पे देख सकते हैं आप आ, कौन सा फेब फेब से रिकॉर्ड है, पंद्रह फेब से रिकॉर्ड है ये फेब मंथ का सेकंड शीट में, और थर्ड शीट में सेकेंड मार्च है। तो यहाँ पे देखिए सेकेंड मार्च है, यहाँ पे देखिए फिफ्टीन फेब है, और यहाँ पे देखिए ट्वेल्व जनवरी। तो आपका तीनों भी रिकॉर्ड यहाँ पे ये कंबाइंड ऑल शीट में आ चुका है। लेकिन एक मिनट रुकी है, ये इतना ही नहीं है, इसमें एक एरर है। वो क्या एरर है, अगर आप यहाँ पे जाकर रिकॉर्ड बढ़ा देते हो, सपोज इसमें क्या है ट्वेंटी थ्री जनवरी है, तो मैं क्या करता हूँ ट्वेंटी थ्री जनवरी जो रिकॉर्ड दिख रहा है आपको, यहाँ पे मैं एक रिकॉर्ड बढ़ा देता हूँ। सपोज मैंने इस, इतना पूरा सिलेक्ट किया और इसे ड्रैग किया तो ये ट्वेंटी फोर जैन का एक रिकॉर्ड आ चुका है, ट्वेंटी फोर जैन विनोद का लिए, लेकिन ट्वेंटी फोर जैन का है। अब देखते हैं कंबाइन ऑल शीट में ट्वेंटी फोर जैन है क्या, नहीं है, ये रिकॉर्ड अपडेट नहीं हो रहा है। तो इसका रीज़न ये है कि हमने जो रेंज दी है ना, यहाँ पे ज़रा फॉर्मूला में देखिए, यहाँ पे हमने रेंज को फिक्स दे दिया है, मतलब ए इलेवन, ए ई थर्टीन या फिर ई इलेवन ऐसा दिया है, मतलब इसमें थर्टीन थे, अभी मुझे इधर फोर्टीन करना पड़ेगा तब वो आ जाएगा अगर मैं यहाँ पे फोर्टीन लिखूंगा। लेकिन मैं बार बार वो रिकॉर्ड ऐड करूँगा तो इधर अपडेट करते रहूँगा क्या फॉर्मूला को, नहीं, तो मैं इसे हटा दूंगा फोर्टीन को। यहाँ पे भी मैं ए इलेवन शीट टू का हटा देता हूँ ताकि ई कॉलम का एंडिंग तक आ जाए। तो ए टू से लेकर पूरे ए कॉलम तक जितना भी रेंज है वो सिलेक्ट हो जाए, ये मैंने किया। लेकिन इसमें दिक्कत क्या है, अगर मैं ऐसा करता हूँ इसमें प्रॉब्लम क्या आता है, मैं ये ये फॉर्मूला करेक्ट है, अब देखिए एंटर करता हूँ मैं, रिकॉर्ड तो आने वाला ही है। अभी देखिए ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी फोर जैन आ गया है, लेकिन ट्वेंटी फोर जैन के बाद ब्लैंक आ चुका है। और नीचे अगर आप स्क्रॉल करोगे, मैं directly control down arrow press कर रहा हूँ, कंट्रोल डाउन एरो, डायरेक्ट आप रिकॉर्ड पे आ जाओगे और हज़ार नंबर रो या nine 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 triple nine row number पे आपको दिखाई दे रहा है नेक्स्ट रिकॉर्ड आ गया है, जो कि है इस शीट में से।
दिखाई दे रहा है सेकेंड शीट में से। और यहाँ पे अगर फिर से मैं यहाँ पे नीचे कर्सर रखता हूँ, कंट्रोल डाउन एरो, और फिर और हज़ार रो छोड़कर यहाँ पे दिखाई दे रहा है तीसरा रिकॉर्ड आ चुका है, जो कि है इस शीट से, शीट थ्री से। तो अब ऐसा क्यों हो रहा है, ये बीच में ब्लैंक क्यों आ रहे हैं इतने सारे रोज, इसका रीज़न क्या है मैं आपको बताता हूँ। क्योंकि इसने शीट वन के अंदर जितने भी ब्लैंक रोज है, यहाँ पे देखिए शीट वन के अंदर नीचे कंट्रोल डाउन एरो 998 आगे और रोज़ है, वो सारे के सारे रोज़, मैंने कुछ रोज डिलीट कर दिए थे इसलिए इसमें हज़ार रो तो रहते हैं नॉर्मली। तो ये सारे के सारे रोज़ यहाँ पे क्या हो रहा है, टोटल रोज़ यहाँ पे इस कंबाइन वाले ऑल शीट में दिखाई दे रहे हैं। कुछ समझ में आ रहा है आपको? देखो पहले शीट के अंदर जितने भी यहाँ पे डेटा है वो तो आ रहा है, उसके बाद उसके ब्लैंक रोज भी यहाँ पे आ रहे हैं। कुछ क्लियर है? तो शीट वन का ऐसा ही हो रहा है, शीट टू के अंदर भी जितने भी नीचे ब्लैंक रोज है वो सारे आ रहे हैं और शीट थ्री के नीचे भी आ रहे हैं। तो कंबाइन तो डेटा हो चुका है, लेकिन हमने जो रेंज दी है वो ई कॉलम के पूरे रोज, तो ये ब्लैंक रोज भी कैच कर रहा है। तो अब क्या करेंगे, अब हमें यहाँ पे ज़रूरत पड़ती है google sheet के क्वेरी फॉर्मूला की। जी हाँ दोस्तों, क्वेरी फॉर्मूला बहुत कुछ काम करता है। मैं चाहिए तो क्वेरी फॉर्मूला पे एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा, अगर आपकी रिक्वेस्ट है तो ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना कि क्वेरी फॉर्मूला पे वीडियो बनाऊं, क्योंकि क्वेरी फॉर्मूला बहुत यूजफुल है। Query formula in the sense actually अगर आप माई एसक्यूएल जानते हैं तो आपको पता ही रहेगा, या फिर एक्सेल में पावर क्वेरी जानते हैं तो आपको पता ही रहेगा पावर क्वेरी। तो वही होता है क्वेरी दोस्तों। मतलब क्वेरी क्या करता है कि आपको एक पर्टिकुलर डेटा फिल्टर करने के लिए आप अलग अलग कंडीशंस लिख सकते हैं, आप अलग अलग क्राइटेरियाज दे सकते हैं, आई मीन टू से। तो वो क्राइटेरियाज के हिसाब से आपको डेटा मिलता है। क्वेरीज बहुत इंपॉर्टेंट है google sheet के अंदर, और क्वेरीज से रिलेटेड मैं वीडियो जरूर बनाऊंगा। आपकी रिक्वेस्ट रहेगी तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिख देना, जल्दी से कमेंट लिखो। फिलहाल हम यहाँ पे क्वेरी क्या है सीख लेते हैं, एक बार देख लेते हैं ना क्वेरी क्या है, क्योंकि क्वेरी हमारा प्रॉब्लम सॉल्व करेगा। ये ब्लैंक रोज को हटाना है हमें। आई बात समझ में? हमने पहला फॉर्मूला क्या दिया है वो आपको पता ही है अच्छे से। ये फॉर्मूला यहाँ पे रहने दो, इसके आगे आपको क्या करना है, क्वेरी लिख देना है। क्वेरी कैपिटल में लिखो, स्मॉल में लिखो, no issues, automatic Google pack catch करेगा उसे। क्वेरी के अंदर डेटा क्वेरी हेडर्स, ये सिंटैक्स रहता है। क्वेरी के अंदर क्या रहता है, डेटा रहता है, क्वेरी रहता है और हेडर्स रहता है। Look at there guys, query के अंदर डेटा, क्वेरी एंड हेडर्स। मैं अच्छे से समझा रहा हूँ क्योंकि क्वेरी आपको आगे भी चलकर बहुत बार यूज करनी होगी। तो हमने डेटा तो दे दिया है क्वेरी के लिए, ये रहा हमारा पूरा डेटा। ओके, डेटा देने के बाद कोमा कीजिए। कोमा करने के बाद आपको पूछ रहा है वो क्वेरी क्या है, आपकी क्वेरी लिखिए। तो क्वेरी आपको लिखना पड़ेगा यहाँ पे। क्वेरी कैसे लिखते हैं, क्वेरी सेंटेंस में लिखा जाता है। क्वेरी आपको यहाँ पे सेंटेंस में और इन्वर्टेड कोमा में देना है। तो मैं लिख रहा हूँ क्वेरी कैसे लिख रहा हूँ, ज़रा मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ पे दिखा है भाई एग्जाम्पल उन्होंने कि क्वेरी आप इस तरह से लिख सकते हैं, सेंटेंस और फॉर्मूला मिक्स करके, select average A pivot B, ऐसा आप दे सकते हैं। फिलहाल मुझे क्या देना है, देखिए सिलेक्ट, मैं क्या दे रहा हूँ क्वेरी, सिलेक्ट स्टार, स्टार मतलब ऑल रिकॉर्ड। यहाँ पे स्टार का मीनिंग होता है सभी रिकॉर्ड्स, मुझे सभी रिकॉर्ड सिलेक्ट करने हैं, ये हुआ। लेकिन मुझे कंडीशन देनी, सभी रिकॉर्ड तो मुझे चाहिए, वेयर कंडीशन चाहिए। ध्यान से देखिए मैं कंडीशन क्या दे रहा हूँ, where where column one, column one में सी हमेशा कैपिटल रहेगा, ये बात नोटिस कीजिए।
और याद रखिए कि सी मैंने कैपिटल लिखा है और हमेशा आपको भी कैपिटल लिखना है, ये केस सेंसिटिव है, कॉलम वन में सी कैपिटल ज़रूरी है। So where column one is not null. अब मैं ऐसे क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि कॉलम वन के अंदर अगर नल वैल्यू है तो वो ऑटोमेटिकली उस डेटा को नहीं लेगा। दिखाई दे रहा है select all records where column one is not null. जहाँ पे कॉलम वन के अंदर वैल्यू ब्लैंक नहीं है उस सभी रिकॉर्ड को सिलेक्ट करे, उसी सभी रिकॉर्ड को यहाँ पे डिस्प्ले करे। Select star where column one is not null. अगर आपको कॉलम टू से देना है तो आप कॉलम टू से दे सकते हैं, कॉलम थ्री से देना है तो कॉल थ्री थ्री लिख दो वहाँ पे। तीन नंबर के कॉलम में ब्लैंक है तो वो रिकॉर्ड्स नहीं लेने चाहिए। आप कॉलम डिसाइड कर सकते हैं या फिर आप एक साथ बहुत सारे कॉलम्स भी ले सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पे बस और लिखना है आगे और कंटिन्यू करना है। और लिखिए वही सेंटेंस दोबारा आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे और लिखिए और दोबारा वही सेंटेंस कॉपी पेस्ट कीजिए और उसमें कॉलम टू लिखिए, मतलब एक साथ मल्टीपल कॉलम्स भी आप ले सकते हैं। फिलहाल हम एक ही कॉलम लेते हैं क्योंकि हमारे पास पूरा एम्प्टी है, वो पूरा फर्स्ट कॉलम एम्प्टी है तो बाकी का कॉलम भी एम्प्टी है हमारे पास। और हम उसके बाद कॉमा देंगे। अब ये कॉमा के बाद आगे का सिंटैक्स में क्या आ चुका है, सिंटैक्स में देखिए हेडर्स है, हेडर्स पूछ रहा है आपको, क्वेरी दी हमने, क्वेरी के बाद हेडर्स देना है। हेडर्स हमारे पास पहले से, तो हेडर यहाँ पे देना नहीं है, हेडर देना रहता तो हम वन टाइप करेंगे, हेडर नहीं देना है तो जीरो टाइप करेंगे। ऑफकोर्स यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज होगा, क्वेरी यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। मैं रिपीट समझा रहा हूँ, क्वेरी लिखने के बाद आपको ये डेटा जो है आपका क्वेरी का डेटा, मतलब आपने डेटा ऑलरेडी सिलेक्ट किया है, जो फॉर्मूला हमने दिया था वो डेटा है। उसके बाद क्वेरी लिखते समय आपको कॉलम का सी कैपिटल और बाकी इस तरह से लिखना है प्रॉपरली जैसे मैंने लिखा है, और कोमा ज़ीरो, राइट। और मैं यहाँ पे करता हूँ एंटर, कोमा ज़ीरो मतलब हेडर नहीं है इसलिए मैंने कोमा ज़ीरो रखा है, हेडर मेरे पास पहले से है। अब मैं एंटर करता हूँ और आपको अभी कुछ नोटिस हो जाएगा। अब अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पे चौबीस जैन के बाद पंद्रह फेब यानी सेकेंड शीट का रिकॉर्ड है फेब्रुआरी महीने का, और यहाँ पे मार्च का रिकॉर्ड आ चुका है जो कि थर्ड सीट से आपका रिकॉर्ड एक साथ टोटल थर्टी फोर आ गए। अगर आप किसी भी शीट में जाते हो, शीट वन में जाओ, चलो मैं शीट वन में आ रहा हूँ यहाँ पे, और इस शीट में मैं कुछ 25 तारीख या 26 तारीख और दो तीन रिकॉर्ड ऐड कर देता हूँ। एंड नाउ यहाँ पे जाएंगे और इस फॉर्मूला को ऊपर स्क्रॉल करके देखेंगे तो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे 27 जैन तक का रिकॉर्ड आ चुका है। अगर आप शीट टू में जाते हैं, 24 फेब है, वहाँ पे आप डायरेक्टली दो तीन रिकॉर्ड और बढ़ा देते, 27 फेब तक लेके जाते हो, तो यहाँ पे नीचे स्क्रॉल कीजिए और 27 फेब का रिकॉर्ड भी यहाँ पे आ चुका है। मार्च के लिए भी आप वैसे ही करके देख सकते हैं। तो फॉर्मूला क्या है यहाँ पे ज़रा ध्यान दीजिए दोबारा, और इस चाहिए तो इसका स्क्रीनशॉट लेके रखिए मोबाइल में, जब आप प्रैक्टिस करेंगे तभी यूज़ होगा आपके लिए। फिलहाल तो ये फॉर्मूला मैंने बता दिया है, आपको कैसे लगा ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना। आगे के फॉर्मूला की तरफ बढ़ने के पहले आपकी कमेंट मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, सो जल्दी से कमेंट फटाफट टाइप कीजिए कि ये फॉर्मूला आपको कैसे लगा google sheet का, और इंटरेस्टिंग लगा तो लाइक भी कर देना यार साथ में। तो इस तरह से हम जितनी शीट्स का चाहिए उतनी शीट्स का रिकॉर्ड एक शीट में ले सकते हैं और वो डायनेमिकली अपडेट होता है। ये तो था शीट्स के बारे में दोस्तों। अब बढ़ते सेकेंड फॉर्मूला की तरफ।
तो अभी शीट्स को तो कंबाइन कर लिया, तो अभी वर्कबुक को कंबाइन करना सीखेंगे। चलिए यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको जैन वर्कबुक, उसमें कुछ रिकॉर्ड है, वही रिकॉर्ड मैंने लिया एग्जांपल के तौर पे। फेब नाम का वर्कबुक है अलग सा, यहाँ पे देख सकते हैं आप, फेब नाम का वर्कबुक है, उसमें कुछ रिकॉर्ड है। और मार्च नाम का वर्कबुक है, उसमें भी शीट वन है और उसमें कुछ रिकॉर्ड है। हर एक में शीट वन ही है, जैन फेब मार्च में। शीट का नाम अलग अलग भी हो सकता है या फिर एक ही है तो वेल एंड गुड, वो आपको फॉर्मूला देने के लिए ईजी हो जाता है। तो अभी आपको इन रिकॉर्ड्स को कंबाइन करना है ये वाले वर्कबुक में। ये एक नया वर्कबुक है जिसका नाम है कंबाइन वर्कबुक, जिसमें शीट वन करके है। तो अब क्या करेंगे, कंबाइन वर्कबुक के लिए आपको एक इंपोर्ट रेंज करके फॉर्मूला यूज़ करना पड़ता है। जी हाँ, पहले इंपोर्ट रेंज फॉर्मूला कैसे काम करता है वो हम देख लेते हैं। मैं यहाँ पे इंपोर्ट रेंज टाइप करता हूँ, देखिए ध्यान से, इंपोर्ट रेंज। इंपोर्ट रेंज में क्या आता है पहले मैं आपको बता देता हूँ। इंपोर्ट रेंज नाम के का फॉर्मूला आ रहा है, इसे मैं जूम करके इसका सिंटैक्स दिखाता हूँ। उसने पूछा है कि आपको पहले स्प्रेडशीट का यूआरएल देना है, उसके बाद रेंज और स्ट्रिंग देना है, मतलब जो रेंज चाहिए वो पर्टिकुलर रेंज आपको कॉपी करना है वहाँ से, तो वो रेंज आप यहाँ पे दे सकते हैं, राइट। लेकिन आपको पहले देना है स्प्रेडशीट का यूआरएल, राइट। तो इंपोर्ट रेंज फॉर्मूला को यहाँ पे फिलहाल मैं एस्केप करता हूँ। हम पहले वाले वर्कशीट में जाते हैं, इसका यूआरएल आपको दिख रहा है, ये वाला है यूआरएल। यूआरएल मतलब एड्रेस यार, ऊपर जो एड्रेस बार में आ रहा है, राइट। तो इसे हम करेंगे, इसे कॉपी, कंट्रोल सी से करो या फिर राइट क्लिक करके करो। अब यहाँ पे आते हैं, is equal to import range, ये फिर से हम टाइप करते हैं इंपोर्ट रेंज, राइट। और उसके बाद इंपोर्ट रेंज टाइप करने के बाद, look at there, import range type करने के बाद आपको डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर पेस्ट कर देना ये पूरी की पूरी लिंक आ गई। लेकिन ये लिंक बहुत बड़ी है, राइट। तो अगर आप सेम ड्राइव में काम कर रहे हो तो आपको लगता है कि यार ये तो मुझे इतना बड़ा एड्रेस दिख रहा है, तो मैं क्या करता हूँ, ये एड्रेस को यहाँ पे इतना डिलीट मार दूंगा। ध्यान से देखिए, इतना डिलीट कर देना है। क्या डिलीट किया मैंने दोबारा दिखाता हूँ। एच टी टी पी से लेकर ये जो है आपका स्लैश तक पूरा डेटा आपको डिलीट कर देना है। दैट्स इट, इतना ही आपको डिलीट कर, इतना आगे का आपको रखना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ये जो स्लैश दिखाई दे रहा है उसके बाद का पूरा डेटा स्लैश और उसके बाद का पूरा डेटा डिलीट कर देना है। इतना ही रखिए, मतलब इतना बड़ा एड्रेस नहीं रखा तो भी चलेगा, एड्रेस पूरा रखा तो भी वेल एंड गुड, नहीं रखा तो भी डेटा आने वाला है, आप इतना रखोगे तो भी। ये एक ट्रिक से याद रखिए, क्योंकि क्या होता है बड़ा एड्रेस होता है तो आप कंफ्यूज हो जाते हो यार कितना बड़ा फॉर्मूला हो गया, तो छोटा कीजिए उसे। छोटा तो कर लिया, लेकिन उसके बाद क्या, कॉमा, उसके बाद कॉमा देने के बाद उसने बोला है रेंज और स्ट्रिंग। यहाँ पे देखिए रेंज स्ट्रिंग और रेंज अंडरस्कोर स्ट्रिंग बोला है उसने, रेंज और स्ट्रिंग नहीं। तो रेंज स्ट्रिंग कहाँ पे है हमारे पास, रेंज कौन सी है पहले देखते हैं हम। यहाँ पे आपको पता ही है कहाँ पे है रेंज, शीट वन के अंदर। रेंज क्या है, टाइटल हमें लेना है नहीं लेना है। टाइटल एक्चुअली हमने कॉपी पेस्ट नहीं किया तो हमें लेना पड़ेगा, तो ठीक है टाइटल से अगर आप लेते हो तो ए वन से लेकर आएगा यहाँ पे, ए वन से ई इलेवन तक हमारा रेंज है, शीट वन ए वन से ई इलेवन। तो हम यहाँ पे रेंज लिखते थे, डबल इन्वर्टेड कॉमा में हम लिखेंगे sheet one exclamatory mark, exclamatory के बाद ए वन से ई इलेवन और डबल इन्वर्टेड कोमा यहाँ पे क्लोज कर देंगे। डबल इन्वर्टेड कोमा याद रखिए, मैंने रेंज के लिए भी डबल इन्वर्टेड कोमा दिया है, इसके लिए भी डबल इन्वर्टेड कोमा दिया है। डबल इन्वर्टेड कोमा मत मिस कीजिएगा, नहीं तो फॉर्मूला कोमा में चला जाएगा। एक भी कोमा मिस करेंगे तो फॉर्मूला कोमा में जाता है, आपको पता है ना, मैं मजाक कर रहा हूँ, कोमा में एरर आएगा भाई। तो भाई आपको यहाँ पे ये तो समझ में आया होगा कि रेंज कैसी देनी है। यहाँ पे मुझे टाइटल नहीं चाहिए तो मैं ए टू से लूँगा। ऑफकोर्स मैं टाइटल यहाँ पे सपोज मैं कॉपी पेस्ट करने वाला हूँ तो मैं ए टू से लेता हूँ। चलो ए टू से मैंने लिया है ऐसा समझो। अब मैं एंटर करता हूँ। एंटर करने के बाद रेंज इंपोर्टिंग हो रहा है और रेफरेंस एरर आ रहा है। नो इश्यूज। इंपोर्ट करने के बाद जो एरर आ रहा है उसका रीज़न ये रहता है कि आप इसके ऊपर माउस लेके जाओ और माउस लेके आते ही यहाँ पे और आ रहा है, you need to connect these sheets. तो आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले अलाउ एक्सेस, क्योंकि ये रेफरेंस एरर तब तक आपको अलाउ नहीं करेगा जब तक आप अलाउ एक्सेस पे क्लिक नहीं करोगे, राइट। तो आपको ये अलाउ एक्सेस करना है, याद रखिए। जैसे आप अलाउ एक्सेस करोगे वैसे ही उस शीट का ए टू से डेटा पूरा यहाँ पे आ जाएगा, right guys, look at there. अब मैं क्या करता हूँ, मुझे हेडिंग ऊपर देना है तो मैं इसे थोड़ा सा नीचे खींच लेता हूँ। अब ड्रैग करके ऐसा एक रो नीचे खींचिए, कोई इशू नहीं, और ऊपर हेडिंग को कॉपी पेस्ट कीजिए। मैंने हेडिंग नहीं दिया था तो मैं हेडिंग को अभी दे देता हूँ, क्योंकि हेडिंग मुझे स्टेबल रखना है, हेडिंग मुझे बार बार थोड़ी ही लेना है। तो मैंने हेडिंग ले लिया और यहाँ पे पेस्ट कर दिया। अब आपको इंपोर्ट रेंज क्या काम करता है समझ में आएगा। इंपोर्ट रेंज में आपको किस तरह से यहाँ पे एड्रेस लेना है, ये छोटा कैसे करना है, ये आपको समझ में आएगा। स्प्रेडशीट यूआरएल एड्रेस जिसे हम बोलते हैं, उसके बाद रेंज कैसे देनी है आपको समझ में आएगा। अब मैंने क्या किया, एक तो कर लिया, ये पहली शीट के लिए किया मैंने, लेकिन मेरे पास क्या है कि एक एरर आता है, मैं फॉर्मूला सभी कंबाइन नहीं कर सकता हूँ, मुझे अलाउ एक्सेस करनी पड़ेगी सभी रेंज को। तो मैं फॉर्मूला अभी दूसरे रेंज को यहाँ पे तुरंत नहीं दे सकता हूँ। तो दूसरे वर्कबुक जो है मेरा, दूसरे वर्कबुक का मुझे अलाउ एक्सेस करने के लिए मैं क्या करूँगा, पहले इस फॉर्मूला को कॉपी कर लूँगा। ये पूरा का पूरा फॉर्मूला है ना, इज इक्वल टू छोड़कर बाकी का कॉपी करूँगा और यहाँ पे बाजू में पेस्ट कर दूंगा, साइड में रख दूंगा ऐसा फॉर्मूला को। अब इसकी जगह मैं दोबारा अभी सेकेंड वाले वर्कबुक के लिए काम करूंगा, अलाउ एक्सेस करके रखना है मुझे सेकेंड वाले वर्कबुक, और सेकेंड वाले वर्कबुक का रेंज वगैरह सब देख लो पहले। तो चलो सेकेंड वाला वर्कबुक है फेब वर्कबुक, ध्यान से देखिए, यहाँ पे हमारा डेटा लेना है ए टू से, हमें लेना है ई इलेवन। चलो ये ठीक है, ए टू से ई इलेवन। इसका एड्रेस कहाँ पे है, यहाँ पे है। एड्रेस को कर लो कॉपी, लेकिन एड्रेस को कॉपी करते समय मैंने आपको बोला अब आप इतना ही एड्रेस कॉपी कर लो, ये स्लैश के बाद का और ये स्लैश के पहले का, आप इतना ही कॉपी कर लो। आपको पता है ना क्या करना है, मैंने वो डिलीट किया था, अब मैं यहाँ से ही कॉपी करते समय इतना ही कॉपी करूँगा, राइट। आप पूरा कॉपी करेंगे तो भी चलेगा, फिर डिलीट करते बैठेंगे तो भी चलेगा, आपके ऊपर है। मैंने इतना ही कॉपी किया। इंपोर्ट रेंज इस वाले फॉर्मूला में जाऊंगा, इसमें मैं यहाँ पे इतना सिलेक्ट करूँगा ये, और इसकी जगह मैं सेकेंड वाले वर्कबुक का यहाँ पे पेस्ट करने वाला हूँ जो एड्रेस है। अब इससे क्या होगा, जो फेब वाले शीट का रिकॉर्ड है वो यहाँ पे डिस्प्ले होगा, और रेंज तो वही है मेरी sheet one eight A two to A eleven, क्योंकि उसके अंदर भी शीट का नाम शीट वन ही है। एंटर करेंगे, एंटर करने के बाद रेफरेंस एरर ज़रूर आएगा। इसी के लिए तो हम ये करके देख रहे हैं क्योंकि हमें इस शीट को भी अलाउ एक्सेस करना है, इसके लिए हम सिंगल सिंगल के एड्रेस निकाल के रख रहे हैं।
जैसे मैं अलो एक्सेस करूंगा, फेब का रिकॉर्ड यहाँ पे आ चुका है, जो भी A two to A eleven था वो रिकॉर्ड यहाँ पे आ चुका है। आपको पता है यहाँ पे डबल क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ पे इस फॉर्मूला को कॉपी करना है और साइड में लाके यहाँ पे पेस्ट करके रख देना है, क्योंकि हमें और एक शीट का रिकॉर्ड लेना है। ऐसे जितनी भी शीट के साथ आपको करना है वो सभी शीट आपको लेनी है एक ही बार में। तो अभी मार्च शीट में हम जा रहे हैं। इसका देखिए शीट वन है, इसका रेंज देखिए क्या है, ए टू से लेकर कितना डेटा लेना है, ई इलेवन ही है। यहाँ पे रेंज देखना है, शीट का नाम देखना है, फिर आपको क्या देखना है वो आपको पता ही है, एड्रेस बार में जाना है मतलब यूआरएल में, और यूआरएल को आपको करना है कॉपी। इस तरह से गाइड्स कॉपी कीजिए। बस याद रखिए कि आपको स्लैश एडिट के पहले के स्लैश को नहीं लेना है और इधर वन के पहले के स्लैश को नहीं लेना है। उस स्लैश के बीच का जो डेटा है वो लिया आपने कॉपी। कॉपी करने के बाद यहाँ पे जाएंगे, इस फॉर्मूला में हम सिंपली इधर पेस्ट करेंगे इस फॉर्मूला में और देखेंगे क्या होता है। देखिए मैं पेस्ट कहाँ पे कर रहा हूँ, उस रेंज की जगह में ऐसे पेस्ट कर रहा हूँ इन्वर्टेड कोमा के अंदर। हर एक चीज़ को बारीकी से समझो, स्क्रीनशॉट मार के रखो ताकि आप प्रैक्टिस करते समय आपको कोई भी दिक्कत ना आए। प्रैक्टिस ऐसा कीजिए ना कि भाई आपको वो हमेशा के लिए याद रहे। और मैं आपको टिप्स भी बताऊंगा प्रैक्टिस से रिलेटेड आगे चलकर। फिलहाल आप ये देखिए अलो एक्सेस क्या करना है, अलो एक्सेस। तो अलो एक्सेस करते ही यहाँ पे आ चुका है ये तीसरी शीट का रिकॉर्ड। तो अलो एक्सेस के लिए हमने ये फॉर्मूला फिर से यहाँ पे सेपरेटली लिखा है, इसे हम कॉपी करेंगे, इस फॉर्मूला को यहाँ पे साइड में रख देंगे। तो अब ये तीनों भी फॉर्मूले हमने अलो एक्सेस कर लिए, तीनों भी फॉर्मूला के लिए, तीनों भी शीट्स के लिए। अब तीनों भी वर्कबुक के डेटा जो है हमें यहाँ पे कंबाइन करना है इसी वाले वर्कबुक में, कंबाइन वर्कबुक के अंदर। तो हम करेंगे वो पहला वाला स्टेप्स, यहाँ पे करली ब्रेसेस, याद है ना पहले फॉर्मूला मैंने सीखा था। तो यहाँ पे हम पहले करली ब्रेसेस देंगे और यहाँ पे इस रेंज को हमें कॉपी करना है। लेकिन अगर मैं बाहर क्लिक करने जाऊँगा तो यहाँ पे प्रॉब्लम ये होगा कि एक तो रेंज सेलेक्ट होगी, या फिर आप कहीं पे भी क्लिक करने जाओगे तो वो प्रॉपर सिलेक्ट नहीं कर पाएगा। तो हमें इसके लिए यहाँ पे करली ब्रेसेस देने के बाद क्लोज करली ब्रेसेस करना है और आपको यहाँ पे फिर रेफरेंस एरर आ जाएगा, कोई इशू नहीं है। Open curly braces and close curly braces ऐसा टाइप कर लो, क्योंकि अगर आप खाली एक करली ब्रेसेस लिखते हो और टैप करने जाते हो तो एरर इस तरह से आएगा, दिस वॉज अ प्रॉब्लम. तो आपको इसे बाहर आना है तो क्लोज करली ब्रेस भी दे के रख दो, राइट। तो एंटर करो, रेफरेंस एरर आने दो, एंटर करो और अब जाओ इस सेल में और ये फॉर्मूला आप यहाँ पे कॉपी कर लो, ये जो हमने फॉर्मूला लिखा है यहाँ पे, और इस फॉर्मूला को यहाँ पे देखिए मैं बता रहा हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर देना है। आप ज़रा स्टेप बाय स्टेप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। मैंने पहले इंपोर्ट रेंज को यहाँ पे कर दिया है पूरा का पूरा पेस्ट, दिखाई दे रहा है पहले वाली इंपोर्ट रेंज को। अब आपको पता चला कि पहली रेंज हो चुकी है, यहाँ पे कॉपी एंटर करके यहाँ पे देख सकते हैं आप ये लोड हो चुका है। लेकिन अभी सेकेंड वाले रेंज को आपको यहाँ पे कॉपी करना है, सेकेंड वाला भी रेंज चाहिए हमें। यहाँ पे हम डबल क्लिक करेंगे और इसमें सेमी कॉलन देंगे एंडिंग में, देखिए यहाँ पे एंडिंग में देंगे सेमी कॉलन, सेमी कॉलन देंगे। लेकिन ये फॉर्मूला अगर मैं पेस्ट करूंगा तो बहुत आगे तक जाएगा, तो आप नीचे लेने के लिए अल्ट एंटर बटन प्रेस कर सकते हैं, अल्ट एंटर जो कि एक्सेल में भी करते हैं हम। अगर आपको फॉर्मूला नीचे लिखना है तो आप अल्ट एंटर कर सकते हैं, आगे आगे फॉर्मूला बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए मैंने अल्ट एंटर किया।
फिर पेस्ट कीजिए। देखिए पेस्ट किया मैंने, ये सेकेंड वाला आ गया है। देखते हैं एंटर करते हैं, ये दोनों मर्ज हो रहे हैं कि नहीं हो रहे। डेटा ये ट्वेल्व जनवरी वाला है, ये है फिफ्टीन फेब वाला, दो शीट का डेटा यहाँ पे आ चुका है। अब तीसरा वाला यहाँ पे करेंगे इसे कॉपी, पहले कॉपी कर लेना है, याद रखिए। फिर कॉपी करने के बाद यहाँ पे जाना है, यहाँ पे सेमी कॉलन देना है, सेमी कॉलन, यहाँ पे ब्रैकेट के बाद सेमी कॉलन रहेगा और उसके बाद अल्ट एंटर, ताकि आप फॉर्मूला नीचे लिख पाओ। फिर आप इधर पेस्ट कीजिएगा। गुड, नाउ प्रेस एंटर। अब आपको दिखाई देगा कि तीनों भी वर्कबुक का डेटा आ चुका है, जैन, फेब और मार्च। लेकिन इसमें वो वाला एरर है, कौन सा एरर है? क्योंकि हमने यहाँ पे रेंज को फिक्स दिया है ई इलेवन, तो ई इलेवन तक ही ले, डेटा लेगा, ई इलेवन के बाद का डेटा नहीं लेगा। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको ई इलेवन को इस तरह से ई ई ई कॉलम करना पड़ेगा, राइट। इलेवन हटा दिया तो ई कॉलम के एंड तक जाएगा। तो डेटा देखिए अभी क्या हो रहा है, अब डेटा आ जाएगा, लेकिन प्रॉब्लम क्या होगा, ट्वेल्व जैन से डेटा आ रहा है यहाँ तक इक्कीस जैन तक, लेकिन कंट्रोल डाउन एरो प्रेस करना पड़ रहा है और फिर हज़ार नंबर के रो के आगे आपको मिल रहा है फिफ्टीन फेब का रिकॉर्ड। फिर कंट्रोल डाउन एरो प्रेस कीजिए और फिर हज़ार दो हज़ार रो के आगे मिल रहा है आपको मार्च का रिकॉर्ड। ये बीच में ब्लैंक रोज कहाँ से आए, ये मैंने पहले वाले फॉर्मूला में समझाया है, अगर आपने पहले वाला फॉर्मूला ध्यान से देखा है तो। अब हमें यहाँ पे करना है एक और फॉर्मूला का इस्तेमाल जिसका नाम है क्वेरी, राइट। तो भैया आप बहुत एडवांस सीख रहे हो, इसीलिए ये आपको थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लग रहा है, लेकिन आप इतना एडवांस सीखोगे तो आप मास्टर तो बनने ही वाले हैं ना। तो आप ज़रा होल्ड करके रखिएगा अपने आप को कि समझने की कोशिश कीजिए, फॉर्मूला रिवाइंड करके दोबारा देखने की कोशिश कीजिए कि आखिर मेरी बताने की कोशिश क्या है इसमें। और ये चीज़ें आपको सीखनी चाहिए, कितनी भी डिफ़िकल्ट आपको लग रही है फिर भी आप दो तीन बार करोगे प्रैक्टिस तो आपको ईजी लग जाएगी। और प्रैक्टिस के लिए टिप्स मैं आपको बता देता हूँ कि आप जब प्रैक्टिस कर रहे हो तो जो चीज़ का आप प्रैक्टिस कर रहे हो उसे किसी को एक्सप्लेन करने की कोशिश करो, ये टिप्स याद रखो, तब आपको और थोड़ी डिटेल में आने की, तब आपको थोड़ा सा और डिटेल में समझ जाता है वो चीज़, क्योंकि जिसको आप एक्सप्लेन कर रहे हो तब आपको पता चलता है कि आपने कितना सीखा है, कितना याद है, राइट। तो क्वेरी यहाँ पे मैंने लिख दिया। क्वेरी लिखने के बाद आपको पता ही है क्वेरी ऑटोमेटिकली क्या करने वाला है, आपको पहले डेटा पूछेगा जो कि आपने ऑलरेडी डेटा दिया है, राइट। सो डेटा हमारे पास है, डेटा यहाँ पे पूछ रहे हो, डेटा, क्वेरी और हेडर्स। सो डेटा दिया है, ये पूरा का पूरा डेटा है हमारा। डेटा होने के बाद यहाँ पे हम कोमा देंगे। डेटा होने के बाद ध्यान से देखिए मैंने ये एंडिंग में कोमा लिखा है, यहाँ पे एंडिंग में, ओके। अब यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, कोमा लिखने के बाद यहाँ पे हमारा क्राइटेरिया रहेगा सिलेक्ट, ध्यान से देखिए सिलेक्ट, यहाँ पे मैंने लिखा है select, select all record, select all record, क्या लिखा है देखिए ध्यान से, select all record where column one is not null. Column one जहाँ पे नल नहीं है वो सारे रिकॉर्ड्स सिलेक्ट किए जाए। सिलेक्ट मतलब डिस्प्ले किए जाए, यहाँ पे डिस्प्ले होंगे। और इसे हम हेडर लेना चाहते हैं क्या, हेडर ज़ीरो रहेगा। देखिए क्वेरी लिखते समय कॉलम वन का टेक्स्ट में सी कैपिटल है, सिलेक्ट ऑल रिकॉर्ड यानी कि स्टार ऑल रिकॉर्ड, सभी रिकॉर्ड सिलेक्ट हो जाए जिसमें नल वैल्यूज़ नहीं वो छोड़, मतलब नल वैल्यूज छोड़ के बाकी के रिकॉर्ड सिलेक्ट हो जाए। और हेडर के लिए हेडर नहीं चाहिए तो ज़ीरो, हेडर चाहिए तो वन, हेडर तो हमारे पास पहले से है। ये होने के बाद हम यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज कर देंगे और एंटर करेंगे। ये क्वेरी रन हो चुकी है कि नहीं हो चुकी है, चलिए चेक करते हैं। ये रहा फेब का रिकॉर्ड, ये रहा मार्च का रिकॉर्ड। अगर मैं यहाँ पे मार्च के वर्कबुक में जाता हूँ, जितना इतना ही रिकॉर्ड पर है ग्यारह मार्च तक, तो मैंने यहाँ पे कुछ और रिकॉर्ड बढ़ा दिए और मैंने यहाँ पे नौ मार्च का रिकॉर्ड डिलीट किया। ध्यान से देखिए, एक ब्लैंक रखा है मैंने। नौ मार्च का रिकॉर्ड डिलीट है और चौदह मार्च तक रिकॉर्ड ऐड किए हैं। अब मैं कंबाइन वाले वर्कबुक में आता हूँ, नौ मार्च का रिकॉर्ड यहाँ से गायब है, यहाँ पे ब्लैंक रोज तो आ नहीं रहा है। साथ ही में चौदह मार्च का रिकॉर्ड भी यहाँ पे ऐड हो चुका है। राइट, सो कंबाइन कैसे करना है वर्कबुक को डेफिनेटली आपको समझा होगा। और पहले वाले फॉर्मूला को लाइक नहीं किया तो इस फॉर्मूला को ज़रूर लाइक कीजिए, मतलब एक बार लाइक किया तो डबल लाइक मत कीजिए, नहीं तो लाइक हट जाएगा। और अगर आपको ये चीज़ें पसंद नहीं आए तो डिसलाइक पे दो बार टैप कीजिए। मजाक कर रहा था। फिलहाल ये फॉर्मूला कैसे लगा कमेंट सेक्शन में जरूर लिख देना। ये क्वेरी और इंपोर्ट रेंज फॉर्मूला था। अब हम जाने वाले हैं तीसरे फॉर्मूला की तरफ। तीसरा फॉर्मूला जो है हमारा वो है इंपोर्ट एचटीएमएल। जी हाँ, इंपोर्ट एचटीएमएल है गाइस। ये भी थोड़ा सा एडवांस है, यूजफुल है। एडवांस मतलब इतना भी ये नहीं है, टेंशन नहीं है, एडवांस इतना भी नहीं है। मैं आपको बता देता हूँ कि क्या है एग्जैक्टली इंपोर्ट एचटीएमएल। अगर आपके पास कोई वेबसाइट है और उसके ऊपर कोई डेटा है, जैसे कि मैं मेरी वेबसाइट दिखाता हूँ, ये मेरी वेबसाइट है, right, learn more pro dot com, description में लिंक मैंने आपको दी, कमेंट सेक्शन में भी लिंक है, वहाँ से आप जाकर मेरे चैनल के ऊपर के कोर्सेज चेक कर सकते हैं और ढेर सारे ऑफर्स चालू है अभी लॉकडाउन के लिए। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर एक बार चेक कीजिएगा मेरी वेबसाइट, क्योंकि ऑफर्स में बहुत सारे इंटरेस्टिंग कोर्सेस आपको मिलने वाले हैं। So Excel basic to advance करके ये जो है मैंने क्लिक किया, सपोज इसके अंदर का कुछ डेटा मुझे लेना है या फिर वेबसाइट के ऊपर का कोई डेटा लेना है, तो इसमें एक्चुअली मेरे इसमें कोई टेबल नहीं है, लेकिन आप टेबल और लिस्ट ये दोनों चीज़ें आपकी google sheet में ले सकते हैं। जैसे यहाँ पे लिस्ट है home, courses, contact us, registration, ये लिस्ट है मेरी एक्चुअली। फिर मेरे पास ऐसी एक वेबसाइट मैंने विजिट की है जहाँ पे कुछ टेबल वगैरह अवेलेबल, कुछ डेटा अवेलेबल है। जैसे ये दिख रहा है आपको, यहाँ पे एक टेबल अवेलेबल है, तो ये टेबल ही मुझे लेना है मेरे google sheet के अंदर, या कोई लिस्ट लेनी है। जैसे मेरे वेबसाइट के अंदर की ये लिस्ट मुझे लेनी है तो मैं क्या करूँगा, ये ऊपर का एड्रेस जो दिखाई दे रहा है ना आपको, ऊपर का एड्रेस, ये आपको पहले इस पेज का एड्रेस आपको कॉपी करना है, कंट्रोल सी। फिर आपको यहाँ पे ये वाली वर्कशीट में मैं आ जाता हूँ जिसमें मैं इंपोर्ट एचटीएमएल करने वाला हूँ। यहाँ पे मैं फॉर्मूला लिखूंगा, simple formula, import HTML. Import HTML formula आपको देना है। जैसे आप इंपोर्ट एचटीएमएल formula type करोगे वो पूछेगा आपको यूआरएल, क्वेरी और इंडेक्स। आपने यूआरएल ले लिया ऑलरेडी, तो आप डबल इन्वर्टेड कोमा में यूआरएल पेस्ट कर दो। यहाँ पे यूआरएल पूरा का पूरा आ गया, दिखाई दे रहा है यहाँ पे पूरा यूआरएल मैंने पेस्ट कर दिया। फिर आपको कोमा करना है, फिर उसने पूछा क्वेरी क्या देना है आपको, सो क्वेरी देना है यहाँ पे, क्वेरी मुझे देना है लिस्ट, लिस्ट और टेबल, ये दो ही क्वेरी आप दे सकते हैं इसमें। तो मैंने लिस्ट लिया, लिस्ट लेना है और उसके बाद लिस्ट का इंडेक्स देना है, यानी लिस्ट वन चाहिए टू चाहिए, आपकी वेबसाइट में बहुत सारी लिस्ट हो सकती है तो उसका इंडेक्स दे दो आप। तो कॉमा करके मैं यहाँ पे वन देता हूँ, कॉमा करके मैंने वन दे दिया, एक नंबर की लिस्ट। तो मैं यहाँ पे देखता हूँ ब्रैकेट क्लोज और क्या आता है, देखिए लोडिंग हो रहा है मेरे वेबसाइट से, यहाँ पे डेटा पुल होगा और यहाँ पे ये लिस्ट आ चुकी है। ये लिस्ट है ना ऊपर की जो मेनू बार की लिस्ट है वो आ चुकी है। अगर मैं दो टाइप करूँगा तो दो नंबर की लिस्ट वहाँ पे आ जाएगी, अगर मेरे वेबसाइट पे कोई दो नंबर की लिस्ट अवेलेबल है तो। चलिए देखते हैं, दो टाइप करते हैं। ओके, ये लॉगिन और रजिस्टर करके दो नंबर की लिस्ट में, अगर आप यहाँ पे देखेंगे वेबसाइट के ऊपर, सो लॉगिन और रजिस्टर ये रहा, ये लिस्ट में ही आता है, तो इसलिए वो सेकंड नंबर की लिस्ट आ रही है। तो आप मेरे वेबसाइट पे यहाँ से लॉगिन और रजिस्टर करके मेरे ये कोर्सेज खरीद सकते हैं, जो कि नाइन्टी नाइन रुपीज़ में ट्रिपल नाइन का कोर्स आपको मिलेंगे एक्सेल के सौ वीडियोज़, और उसमें क्या क्या चीज़ें हैं वो आप खुद ही जाकर यहाँ पे देख लो, आपको पसंद आया तो खरीद लो, मैं फोर्स नहीं करूँगा भाई, आपको कुछ एक्स्ट्रा सीखना है और कम प्राइस में सीखना है, so it is up to you. फिलहाल मेरा काम है कि आपको कुछ मैं पढ़ाऊँ यहाँ पे फिलहाल। तो अभी आपको मैं इस वेबसाइट के ऊपर का दिखाता हूँ। इस वेबसाइट के ऊपर का जो एड्रेस बार है मैंने कॉपी कर लिया, ये जो टेबल है ये मुझे लेना है, कॉपी किया मैंने और मैं यहाँ पे जाऊँगा, ये वाली हमारी वर्कबुक है जिसमें हमने ये फॉर्मूला लिखा है, राइट। इसमें बस मैं ये पूरा हटा दूंगा एड्रेस बार। ध्यान से देखिए मैं क्या क्या चीज़ें कर रहा हूँ। एड्रेस बार की जगह उस वाले वेबसाइट का एड्रेस पेस्ट करूँगा जो मैंने अभी कॉपी किया है, राइट। वर्ड पॉपुलेशन वाला ये जो टेबल है मुझे चाहिए, तो मैं इधर टेबल लिखूंगा अभी, टेबल, और टेबल में टेबल वन लिखूंगा आगे, टेबल वन टू कौन से टेबल है अभी वो कितने नंबर का टेबल है आपको पता ही चल जाएगा अगर आप टेबल वन लिखते हो, एंटर करते हो तो टेबल वन यहाँ पे नहीं आ चुका है, इंडिया पॉपुलेशन करके कुछ इतना ही आ रहा है। डबल क्लिक कर लो, टेबल टू कीजिए, देखते हैं क्या आता है टेबल टू में। ये रहा पूरा का पूरा वो टेबल आ गया, ये टेबल टू है वहाँ पे उस वेबसाइट में। तो टेबल टू में हमारे पास हमारे google sheet में ये पूरा का पूरा टेबल यहाँ पे आ चुका है, आपको डेटा वेबसाइट से पूरा का पूरा मिल चुका है। तो लिस्ट चाहिए तो लिस्ट ले लो, टेबल चाहिए तो टेबल ले लो। आपको ये फॉर्मूला कैसे देना है डेफिनेटली समझा होगा। पहले आएगा यूआरएल, बाद में आती है क्वेरी, बाद में आता है इंडेक्स, इंडेक्स यानी वो टेबल नंबर और लिस्ट नंबर। तो ये था हमारा तीसरा फॉर्मूला इंपोर्ट एचटीएमएल, कैसे हम कोई भी वेबसाइट से टेबल या लिस्ट हम इंपोर्ट कर सकते हैं, राइट। सो ट्राई कीजिए इसे। अब बढ़ते हैं चौथे फॉर्मूला की तरफ।
अब चौथे फॉर्मूला में है यहाँ पे क्वेरी फॉर्मूला रिपीट दोस्तों, और मैं आपको बताना चाहूँगा कि क्वेरी की मदद से मैं ये ब्लैंक रिकॉर्ड यहाँ पे निकालना चाहता हूँ। तो बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है जी हाँ, बस आपको इज इक्वल टू क्वेरी लिखना है। यहाँ पे क्वेरी, सबसे पहले तो आप यहाँ पे क्वेरी लिखिए, जो कि मैंने यहाँ पे लिख दिया है क्वेरी, आपको दिख रहा है डेटा। डेटा के बाद आपको चाहिए करली ब्रेसेस, करली ब्रेसेस ना भूलिएगा, यहाँ पे डेटा एरे में रहता है तो इसलिए हम करली ब्रेसेस देंगे। सो करली ब्रेसेस में हम पूरा डेटा ले लेंगे, पूरा डेटा हेडर्स के साथ लेंगे। इस बार हमने हेडर भी ले लिए है, राइट, हेडर हमने पहले से नहीं लिया है, हेडर भी ले लिया है इसलिए। तो यहाँ पे A one two E seventeen हमारा डेटा हो गया और करली ब्रेसेस को क्लोज कर देना, ये डेटा कंप्लीट हो गया। एरे है ना हमारा, जब हमारे पास रेंज रहता है तो हम करली ब्रेसेस में इस तरह से ले लेते हैं, पूरा का पूरा रेंज आ गया है क्वेरी। अब हम करेंगे क्या, कोमा, फिर हम देंगे क्वेरी क्या है, क्वेरी कैसे लिखना है आपको पता है, इन्वर्टेड कोमा के अंदर सिलेक्ट ऑल रिकॉर्ड, सभी रिकॉर्ड चाहिए, वेयर कंडीशन क्या है हमारी, कंडीशन वेयर कॉलम वन और टू और थ्री और फाइव, जो भी आपको लेना है वो लिख सकते हैं, is not null. Are you getting? इस तरह से आपको लिख देना है। ये क्वेरी बाहर करके रखो, और भी क्वेरीज मैं आपको सिखाने वाला हूँ, फिलहाल एक क्वेरी पे ही काम कर रहे हैं हम। और फिर हमें कोमा देके हेडर्स भी चाहिए तो हम वन लिखेंगे, हेडर्स भी चाहिए कि नहीं चाहिए, चाहिए ना हेडर्स, तो हम यहाँ पे वन लिखेंगे और फिर हमें एंटर करना है। And now let's check it out the answer. मिल गया। यहाँ पे जो ब्लैंक रिकॉर्ड थे बारह और तेरह मार्च का रिकॉर्ड है नहीं यहाँ पे, लेकिन अगर आ गया यहाँ पे रिकॉर्ड तो यहाँ पे वो ऐड भी हो जाएगा, दिखाई दे रहा है बारह तेरह। और यहाँ पे अगर मैं दो चार और डिलीट भी कर दिए तो कोई बात नहीं, वो हट जाएंगे यहाँ से, राइट। तो आपके ऊपर है आपको कितने रिकॉर्ड से यहाँ से गायब करने करो, वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे ब्लैंक रिकॉर्ड को रिमूव करके आपको बस यूनिक रिकॉर्ड, मतलब जो यूनिक नहीं सॉरी जो रिमेनिंग रिकॉर्ड है वो दिखाएगा। और आपने ये डेटा को डिलीट करने की कोशिश की तो ये डिलीट नहीं होगा, हो नहीं रहा है डिलीट। क्यों नहीं हो रहा डिलीट? क्योंकि ये फॉर्मूला बस इसमें दिया गया है, इसको डिलीट करो और फिर आपको ये पूरा डिलीट मिल जाएगा। तो एक बात यहाँ पे ध्यान रखिए कि जब कभी भी क्वेरी फॉर्मूला लिखोगे या कोई भी इस तरह का फॉर्मूला आप लिखते हो जिसमें डेटा आपको मिलने वाला है इस तरह से, तो आपको एक बात याद रखनी है कि जब आप क्वेरी फॉर्मूला लिख रहे हो या इंपोर्ट रेंज कोई भी फॉर्मूला लिख रहे हो तो उसके आगे यहाँ पे जितना भी डेटा आप, जितनी रेंज है इस इस डेटा में, जितना कॉलम्स है आपके पास वन टू थ्री फोर फाइव और जितने भी रोज़ है उस रोज़ और कॉलम में यहाँ पे कहीं पे भी ऐसा कुछ लिखा हुआ नहीं रहना चाहिए। अगर यहाँ पे लिखा हुआ है तो आपका क्वेरी फॉर्मूला यहाँ पे दिया हुआ काम नहीं करेगा, इसलिए आपको यहाँ पे पूरा का पूरा आगे ब्लैंक रहना चाहिए, तभी वो क्वेरी फॉर्मूला काम करेगा। याद रखिए ये छोटी चीज़, एक छोटी टिप्स आपको मैंने बता दी। वो डेटा है तो वो क्वेरी फॉर्मूला काम नहीं करेगा क्योंकि वो एरे की तरह काम कर रहा है, तो उसके आगे पूरा का पूरा यहाँ पे ब्लैंक रहना चाहिए तभी वो फॉर्मूला आता है। समझे आपको ये बात? तो अब मैं आपको बताऊं कि यार ये जो मैंने हटाया ना, इसको फिल्टर से भी हम कर सकते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पे फिल्टर का भी यूज़ करके दिखाया, फिल्टर फॉर्मूला ऑलरेडी मैंने बताया है। अब बोलोगे कब बताया? मैंने google sheet के ऊपर एक कंप्लीट ट्यूटोरियल बनाया, उसके पहले भी मैंने google sheet के कुछ पांच फॉर्मूलाज का वीडियो बनाया था जिसमें फिल्टर, सॉर्ट या फिर इफ्स, ज्वाइन या टेक ज्वाइन जिसे हम बोलते हैं, और कॉन्केटनेट, ये फॉर्मूलाज के ऊपर वीडियो बनाया जिसकी लिंक आपके लिए मैं दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, वो भी वीडियोस आपको जरूर देखना है अगर आपको google sheet में मास्टर्स बनना है तो। तो फिल्टर वहाँ पे बताया, लेकिन यहाँ पे फिल्टर क्या बता रहा हूँ मैं आपको कि फिल्टर से भी हम ब्लैंक हटा सकते हैं, जो कि मैंने यहाँ पे हटा दिया है ऑलरेडी, राइट। तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे फिल्टर के लिए मैं दोबारा चाहिए तो फॉर्मूला दिखा देता हूँ आपको। चलो फिल्टर कैसे काम करता है। फिल्टर आपको देनी है रेंज और कंडीशन, दो ही चीज़ें देनी है, रेंज और कंडीशन। तो रेंज कौन सी है हमारी, यहाँ पे रेंज है हमारी, यहाँ पे रेंज है, ये रही रेंज। तो चलिए ये रेंज मैंने दे दी। उसके बाद रेंज देने के बाद वो पूछ रहा है आपको कंडीशन दे दो। रेंज देने के बाद कोमा, कंडीशन क्या देनी है रेंज के बाद, देखिए रेंज के बाद आ रहा है कंडीशन। कंडीशन देनी है मुझे कि ये कॉलम के अंदर, एक, एक ही कॉलम लेता हूँ मैं, एक ही कॉलम ले लेता हूँ। एक कॉलम के अंदर कहीं पे भी this should not be equal to blank, should not be equal to क्या, ब्लैंक। देखिए नॉट इक्वल टू को यहाँ पे कैसे लिखेंगे हम, नॉट इक्वल टू को हम ओपन ब्रैकेट और सॉरी अपना ग्रेटर देन और लेस देन का साइन दोनों एक साथ, पहले लेस देन का साइन फिर ग्रेटर देन का साइन, फिर डबल इन्वर्टेड आ गया, यानी कि नॉट इक्वल टू ब्लैंक, दो बार डबल इन्वर्टेड कोमा देना है नॉट इक्वल टू ब्लैंक के लिए। अब आप इसे एंटर करोगे तो आपको रिजल्ट मिलेगा यहाँ पे फिल्टर का, और जिसमें ब्लैंक रिकॉर्ड बिल्कुल नहीं आने वाले हैं। सो फिल्टर से भी ब्लैंक रिकॉर्ड हाइड कर सकते हैं, फॉर्मूला दोबारा देख सकते हैं। यहाँ पे फॉर्मूला पड़ा है, आप भी ट्राई कर सकते हैं। मैंने ए कॉलम के लिए किया, आप बी कॉलम के अंदर ब्लैंक है तो वो नहीं आना चाहिए, तो बी कॉलम को सिलेक्ट कर सकते हैं आप, और करके और आगे भी बढ़ा सकते हैं, कंडीशन को मल्टीपल भी कर सकते हैं। वैसे ये था हमारा चौथा फॉर्मूला जिसमें हमने देखा कि ब्लैंक रिकॉर्ड हाइड करने के दो अलग अलग तरीके। अब पांचवें फॉर्मूला के अंदर हम जाते हैं और जिसमें हम सीखेंगे कि डुप्लीकेट कैसे रिमूव करते हैं, और ये बहुत ही सिंपल है। तो यहाँ पे इस रिकॉर्ड में आप देख सकते हैं ऊपर वाला जो रिकॉर्ड है वो सेम यहाँ पे आ चुका है, राइट, सेम डुप्लीकेट है। अगर आप ये वाले रिकॉर्ड को भी डुप्लीकेट करते हैं, कॉपी और पेस्ट, ये दो रिकॉर्ड नीचे डुप्लीकेट है आपको दिखाई दे रहा है। तो अब मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, is equal to unique type करता हूँ। यूनिक टाइप करने के बाद बस आपको ये रेंज सिलेक्ट करनी, क्योंकि टाइटल तो हमें लेना नहीं है, टाइटल ऑलरेडी हमारे पास है, तो हमने ये यूनिक टाइप किया और ये रेंज ले ली, राइट। अब आप एंटर कीजिए, दैट्स इट. अब आप देखेंगे ये दो रिकॉर्ड कम आ चुके हैं क्योंकि ये दोनों भी डुप्लीकेट है। लेकिन इसमें एक बात याद रखनी है कि यहाँ पे ये पूरा का पूरा रिकॉर्ड रिपीटेड है तो ही आएगा। मतलब यहाँ पे देखो विनोद काले जो है, इसकी जगह अगर उसका नाम थोड़ा सा अलग है, विनोद या विनोदी नाम है खाली, तो यहाँ पे वो रिकॉर्ड ऐड हो जाएगा। दिखाई दे रहा है आपको, आर यू गेटिंग? ये रिकॉर्ड यहाँ पे ऐड हो रहा है। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे ये रिकॉर्ड यहाँ पे आ चुका है। इसका रीज़न ये कि ये सिमिलर नहीं है, विनोद काले से ये सिमिलर नहीं है, एक भी रिकॉर्ड में कहीं पे भी चेंज है तो, तो आपको पूरा का पूरा रिकॉर्ड जो है डुप्लीकेट होगा तो ही, जैसे राज सिंह का पूरा रिकॉर्ड है तो ही यहाँ पे नहीं आएगा, डुप्लीकेट पूरा रहना चाहिए, पूरे रो का। तो आप बोलोगे यार एक डुप्लीकेट वैल्यू उसे रिमूव करना है, तो उसके लिए मैंने google sheet का एक कंप्लीट ट्यूटोरियल बनाया था, उसमें है ये चीज़ें जो कि डेटा में जाकर आप रिमूव डुप्लीकेट्स यूज़ कर सकते हो, और वो कैसे यूज़ करना है मैंने उस वाले ट्यूटोरियल में बताया है। वो वन आवर का लगभग, मतलब वन आवर और थर्टी मिनट्स का लगभग ट्यूटोरियल है, वो भी ज़रूर चेक कीजिएगा।
तो चलिए यूनिक रिकॉर्ड्स कैसे निकालना ये भी फॉर्मूला हमने देख लिया। यहाँ पे हमने पांच इंटरेस्टिंग और यूजफुल फॉर्मूलाज देख लिए हैं। ये काफ़ी एडवांस है, थोड़ी सी आपको समझने के लिए दिक्कत हो सकती है, इसलिए आप वीडियो को रिवाइंड करके ज़रूर देखिएगा। साथ ही में मैंने आपको बोला कि मेरी एक वेबसाइट है जिसका नाम है Learn More Pro dot com, जिसको आप डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में मैंने लिंक दी है, उससे विजिट कर सकते हैं। और जिसमें मैंने हाल ही में ऑफर चालू किए हैं, लॉकडाउन पीरियड का ऑफर चालू है दोस्तों। पावर पॉइंट का कोर्स फ्री है, एक्सेल का भी कोर्स है वहाँ पे, एम आई एस का भी कोर्स है और ढेर सारे कोर्सेज भी आने वाले हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो जाइए, लॉग इन कीजिए, रजिस्टर कीजिए ऑनलाइन। जैसे आप पेमेंट करोगे आपका कोर्स वहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए हमेशा की तरह अपना ख्याल रखिए और सीखते रहिए, सिखाते रहिए, खुश रहिए। Bye bye.